हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में बात करेंगे द हंड्रेड मेंस का जो 21st मैच होने वाला है Wells Fire versus Northern Super Chargers के बीच, इसके Dream 11 टीम के बारे में। सो फ्रेंड, इस वीडियो में Dream 11 टीम तो देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन उससे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, ये मैच होने वाला कार्डिफ में और कार्डिफ का वेदर एकदम क्लियर रहेगा, बारिश का कोई चांस नहीं है। वही बात करते हैं इस पिच के बारे में। तो देखिए, कार्डिफ में अब तक टोटल दो ही मैच खेले गए हैं इस सीज़न में और दोनों ही मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। यानी कि जो टीम टॉस जीतकर पहले बैटिंग कर रही है वही टीम मैच को विन कर रही है। सो टॉस इंपॉर्टेंट रहेगा। वही बात करते हैं एवरेज स्कोर के बारे में, तो एवरेज स्कोर 120 है और जिस पिच पे भी एवरेज स्कोर 140 से कम होता है उस पिच को बॉलिंग फ्रेंडली पिच बोला जाता है। यानी कि यहाँ पे विकेट निकालना बहुत आसान है, लेकिन आ, बैटिंग में रन बनाना यहाँ बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा बॉलिंग में किसको यहाँ पे ज़्यादा विकेट मिल रहा है, तो बॉलिंग में यहाँ पे मोस्टली फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिल रहा है स्पिन बॉलर के मुकाबले। इस पिच पे जो अभी लास्ट मैच हुआ था उस मैच में भी यही चीज़ देखने को मिला। जो लास्ट मैच हुआ था वो हुआ था इसी टूर्नामेंट का सेवनटीन्थ मैच। उस मैच में टोटल पंद्रह विकेट गिरे थे, जिसमें से ग्यारह विकेट फास्ट बॉलर ने लिए और सिर्फ चार विकेट स्पिनर को मिला था। ये आंकड़े देखकर भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस पिच पे स्पिन बॉलर के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिल रहा है। सो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 टीम तैयार किया हुआ है। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर के बारे में। तो विकेट कीपर में यहाँ से निकोलस पूरन आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि निकोलस पूरन ने पिछले चार मैच में दो हाफ सेंचुरी बनाया हुआ है, जहाँ पे एक मैच में इन्होंने 62 रन बनाया हुआ है और एक मैच में इन्होंने 65 रन बनाया हुआ है। बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। विकेट कीपर में निकोलस पूरन को ले लीजिएगा। जॉनी बेयरस्टो देखिए भरोसेमंद प्लेयर नहीं है, एक मैच में चलते हैं तो अगले दो तीन मैच में फ्लॉप होते हैं, इन पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। सो इसी वजह से जॉनी बेयरस्टो को नहीं लेंगे। जे क्लार्क फिलहाल बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे, लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। पिछले मैच में सिर्फ दस रन बनाकर आउट हो गए, उससे पहले वाले मैच में पाँच रन, उससे पहले पाँच रन, उससे पहले जीरो रन। जे क्लार्क बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, जे क्लार्क को छोड़ दीजिएगा। आ, ओ जॉर्ज रॉबिन्सन भी कुछ खास प्लेयर है नहीं, इनको मतलब इनके बल्ले से भी ज़्यादा रन बन नहीं रहा। पिछले मैच में सिर्फ ग्यारह रन, उससे पहले जीरो रन, उससे पहले बीस रन। सो ओ जॉर्ज को भी छोड़ दीजिएगा, ये भी उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है। बात करते हैं बैटिंग में, तो बैटिंग में यहाँ से हैरी ब्रूक इंपॉर्टेंट रहेंगे। हैरी ब्रूक बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, अभी लास्ट सेकेंड मैच में ही 58 रनों की बहुत अच्छी पारी खेल कर आ रहे हैं। उससे पहले एक मैच में उन्होंने 34 रन भी बनाया था। सो हैरी ब्रूक इंपॉर्टेंट रहेंगे, हैरी ब्रूक को ले लीजिएगा। जी फिलिप बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। पिछले मैच में भी सिर्फ आठ रन बनाकर आउट हो गए, उससे पहले वाले मैच में सिर्फ छः रन बनाकर आउट हुए, उससे पहले सिर्फ ग्यारह रन। सो जी फिलिप बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, इनको छोड़ दीजिएगा।
टी कोहलर का बात किया तो ये भी बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रही, ये भी लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। पिछले मैच में सिर्फ तीन रन बनाकर आउट हो गए, उससे पहले वाले मैच में सिर्फ चौदह रन, उससे पहले सिर्फ चार रन और उससे पहले बाईस रन, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। सो टी कोहलर को भी छोड़ दीजिएगा। इसकी नाजी नहीं खेलेंगे। एडम हॉस का भी फॉर्म बहुत ही बेकार चल रहा है, लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। पिछले मैच में सिर्फ ग्यारह रन बनाकर आउट हुए हैं, सो एडम हॉस को भी छोड़ दीजिएगा। टी ए बेल ये प्लेयर अच्छा है लेकिन पता नहीं क्यों नहीं टी ए बेल के बल्ले से भी रन निकल नहीं रहा आजकल। पिछले चार मैच में देखा जाए तो तीन बार फ्लॉप रहे हैं, एक बार बस तैंतीस रन इन्होंने बनाया और बाकी के तीन मैच में फ्लॉप रहे हैं। सो टी ए बेल को भी छोड़ दीजिएगा। आर वाइटले नहीं खेलेंगे, जी क्लार्क नहीं खेलेंगे, एम जोन्स नहीं खेलेंगे। आइए अब बात करते हैं ऑलराउंडर के बारे में। तो ऑलराउंडर में बेन स्टोक्स को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बेन स्टोक्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, इंपॉर्टेंट इसलिए भी रहेंगे क्योंकि ये ओपनिंग करने के लिए आ रहे हैं और कोई भी बल्लेबाज जब ओपनिंग करने के लिए आता है तो उसके पास पूरा मौका रहता है बड़ी पारी खेलने का। साथ ही साथ बेन स्टोक्स बॉलिंग भी कर रहे हैं, सो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। गलती से भी बेन स्टोक्स को मिस ना करें, बेन स्टोक्स को ले लीजिएगा। मैथ्यू शॉर्ट को ले लीजिए, शॉर्ट भी बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों बहुत अच्छा करते हैं, सो इनको ले लीजिएगा। डेविड विली इंपॉर्टेंट रहेंगे, बॉलिंग फ्रेंडली पिच है और ख़ास करके पेसर्स को हेल्प मिलने वाला है। सो डेविड विली अच्छा परफॉर्मेंस इस मैच में कर सकते हैं और बैटिंग तो अच्छा कर ही रहे, बॉलिंग भी अच्छा कर सकते हैं। पिछले मैच में उन्होंने इक्कीस रन बनाया था, प्लस बॉलिंग में विकेट ले सकते क्योंकि बॉलिंग फ्रेंडली पिच है और पेसर्स को हेल्प मिलेगा और आपको पता ही है डेविड विली पेसर्स हैं, सो डेविड विली को रख लीजिएगा। सेंटनर हर मैच में विकेट निकाल रहे, पिछले मैच में भी इन्होंने दो विकेट निकाला था, पिछले चार मैच में पांच विकेट निकाल चुके हैं। और सबसे खास बात ये रहा है कि सेंटनर ने हर मैच में ही विकेट निकाला हुआ है, सो सेंटनर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। Are vendor Merwe नहीं खेलेंगे। जे क्लार्क उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है, पिछले दो मैच से कोई विकेट नहीं मिला है, सो जे क्लार्क को छोड़ दीजिएगा। एल वेल्स बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, पिछले दोनों ही मैच में इन्होंने विकेट निकाला हुआ है, सो एल वेल्स को ले लीजिएगा। और प्लस बैटिंग ऑर्डर में भी टॉप सिक्स में बैटिंग करने के लिए आते हैं, सो बैटिंग में भी रन बना सकते हैं, सो एल वेल्स को आप जरूर अपने टीम में रखें। बी ग्रीन को छोड़ दीजिएगा, ये उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है। आइए अब बात करते हैं बॉलिंग के बारे में। तो बॉलिंग में यहाँ से आदिल रशीद को रखिएगा, आदिल रशीद अच्छे प्लेयर हैं, विकेट टेकर बॉलर हैं, सो इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखें। हैरी श्रॉफ को रख लीजिए, हैरी श्रॉफ हर मैच में ही कम से कम दो विकेट आराम से ले रहे हैं, पिछले तीन मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, सो हैरी श्रॉफ को ले लीजिएगा। मैट हेनरी को ले लीजिए, ये भी विकेट निकाल रहे हैं, सो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और इस मैच में पेसर्स को हेल्प मिलेगा और मैट हेनरी एक बहुत अच्छे फास्ट बॉलर हैं, सो विकेट ले सकते हैं, सो इन्हें आप ले लीजिएगा। रीस टॉपले को छोड़ दीजिए, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे और ज़्यादा विकेट इनको मिल नहीं रहा, पिछले दो मैच से कोई विकेट इन्होंने नहीं लिया है, सो टॉपले को छोड़ दीजिएगा। डी पाइने इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये लगभग हर मैच में ही विकेट ले रहे हैं, सो डी पाइने को ले लीजिएगा।
बी डुआर्सियस नहीं खेलेंगे, जे बॉल नहीं खेलेंगे, जोशुआ लिटिल अवेलेबल नहीं है, सी पार्किंसन नहीं खेलेंगे, आ, एम क्रेन उतने कुछ खास फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, एम पोर्ट्स को तो पिछले दो मैच से कोई विकेट मिला ही नहीं है, और पी ब्राउन नहीं खेलेंगे, डी पेनिंगटन नहीं खेलेंगे, टी लॉस नहीं खेलेंगे। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। इसके अलावा अभी इस वीडियो में मैं जो आपको Dream 11 टीम दे रहा हूँ, अगर बाई चांस टॉस के बाद इस टीम में अगर मुझे कुछ भी चेंजेस करने का ज़रूरत पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूँगा सबसे पहले मैं आप लोग को अपने Telegram channel पे बताऊँगा। सो अगर अभी तक आप हमारे Telegram channel पे ज्वाइन नहीं हुए तो टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। ये आप देख लीजिए, ये आप देख सकते हो, ये हमारा Telegram channel है, यहीं पे आपको ज्वाइन होना है। यहाँ पे टॉस के बाद सारे अपडेट्स आपको मिल जाते हैं, जैसे प्लेइंग 11 अपडेट हो गया, पिच रिपोर्ट हो गया, वेदर रिपोर्ट हो गया, इंजरी से रिलेटेड अपडेट हो गया, टीम न्यूज़ हो गया। मतलब टॉस के बाद जितने भी अपडेट्स आते हैं सारे अपडेट्स मैं यहाँ शेयर कर देता हूँ। इसके अलावा आ, मैं अभी जो टीम दे रहा हूँ इसमें कुछ भी चेंजेस करूँगा तो टॉस के बाद मैं आपको सबसे पहले टेलीग्राम पे ही बताऊँगा। साथ ही साथ मैच ख़त्म होने के बाद जो भी हमारी टीम की परफॉर्मेंस रहती है उसका स्क्रीनशॉट लेकर मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। जैसे ये वाला मैच आपका देख सकते हैं, इंडिया और श्रीलंका वाले मैच में ये हमारी टीम की परफॉर्मेंस रही थी, इसका स्क्रीनशॉट मैंने शेयर कर दिया है। साथ ही साथ जिस मैच का भी मैं वीडियो बनाता हूँ, वीडियो का लिंक भी मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको हमारे Telegram channel पे देखने को मिल जाएगा। सो मैं तो बोलूँगा टेलीग्राम पे आप लोग ज़रूर ज्वाइन होइए। टेलीग्राम पे ज्वाइन होने में आपका फ़ायदा ही है, नुकसान बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपका एक रुपया भी नहीं लग रहा है और आप बिल्कुल फ्री में ज्वाइन हो रहे हैं। सो I hope आप लोग ज़रूर ज्वाइन हो जाएंगे। बाकी अगर ज्वाइन होने में कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर कर देंगे और आपको हेल्प करेंगे ज्वाइन होने में। बाकी बहुत ही सिंपल है ज्वाइन होना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक पे क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं, बहुत सिंपल है। बाकी फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर कर देंगे। आइए अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में।
तो कैप्टन के लिए देखिए मुझे हैरिस रॉफ सबसे बेस्ट लग रहे हैं। पहला चीज़ तो बॉलिंग फ्रेंडली पिच पे ये मैच हो रहा है, यानी कि बॉलर्स बहुत आसानी से विकेट निकालने वाले हैं, बैटिंग बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, इसी वजह से मैंने ज़्यादा बल्लेबाजों को पिक नहीं किया है, सिर्फ एक ही बल्लेबाज हमने अपने टीम में रखा हुआ है। बॉलर्स को बहुत ज़्यादा इस मैच में विकेट मिलेगा और हैरिस रॉफ पिछले तीन मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं। मुझे लगता है कि इस मैच में तीन या चार विकेट भी ले सकते हैं। सो हैरिस रॉफ कैप्टन के लिए बेस्ट चॉइस होंगे। और वाइस कैप्टन बेन स्टोक्स को बना रहा हूँ क्योंकि बेन स्टोक्स ओपनिंग करने के लिए आएंगे, बैटिंग में रन बना सकते हैं और प्लस बॉलिंग भी कर रहे हैं। पिछले मैच में बेन स्टोक्स ने बॉलिंग किया हुआ है, सो बॉलिंग में भी विकेट निकाल सकते हैं क्योंकि पेसर्स के लिए हेल्प है और जहाँ पेसर्स को हेल्प मिलता है वहाँ पे बेन स्टोक्स विकेट निकालते हैं, ये मैंने कई बार देखा हुआ है। So Ben Stokes vice captain के लिए मुझे बेस्ट लग रहे हैं और कैप्टन के लिए हैरिस रऊफ। बाकी अगर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो किसी और को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहें तो बना सकते हैं। उसके लिए भी मैं आपको कुछ ऑप्शन बता देता हूं जिनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं। जैसे आप डेविड विली को ट्राई कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों बहुत अच्छा करते हैं, खास करके फास्ट बॉलिंग में इस मैच में ज़्यादा पॉइंट आपको देंगे विकेट लेकर, सो इनको आप ट्राई कर सकते हैं। निकोलस पूरन बहुत अच्छे बल्लेबाज है, पिछले चार मैच में दो हाफ सेंचुरी बना चुके हैं, इनको आप ट्राई कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। मैथ्यू शॉर्ट बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा करते हैं। और यहाँ से मैट हेनरी, ये भी इम्पोर्टेंट रहेंगे, मुझे लगता है दो तीन विकेट मैट हेनरी भी इस मैच में ले सकते हैं। सो देखिए अगर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो इन चारों में से भी किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी मुझे जो सबसे बेस्ट लगा वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, हैरिस रऊफ और बेन स्टोक्स, ये दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन के मुझे सबसे बेस्ट चॉइस लग रहे हैं। और फिलहाल के लिए यही दोनों हमारी टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे और फिलहाल के लिए यही हमारी फाइनल Dream 11 टीम रहेगी। उम्मीद करता हूँ ये टीम आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ टेलीग्राम पे अगर अभी आप ज्वाइन नहीं हुए तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करके आप हमारे Telegram channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। हमारा Telegram channel बिल्कुल फ्री है। बाकी फिर भी अगर ज्वाइन होने में आपको कोई दिक्कत आए तो कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे और आपको हेल्प करेंगे टेलीग्राम पे ज्वाइन होने में। बाकी अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिला है तो अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, चाहे व्हाट्सअप ग्रुप हो या फिर फेसबुक ग्रुप हो या फिर इंस्टाग्राम हो या फिर टेलीग्राम हो, जहाँ शेयर करना चाहें वहाँ पे आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जिसका कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा उसके कमेंट को मैं लाइक भी दूंगा हार्ट भी दूंगा, पिन भी कर दूंगा। इसके अलावा उसके कमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा। सो कमेंट आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा, आपके कमेंट से हमें बहुत कुछ जानने को मिलता है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सो कमेंट आप लोग ज़रूर किया करें। सो और अगर अभी भी कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो वो भी कमेंट कर सकते हो, उसका भी रिप्लाई आपको ज़रूर मिल जाएगा। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।